दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है 10वीं पास पे, सिर्फ और सिर्फ 10वीं पास पे टॉप 5 वैकेंसी कौन-कौन सी जो है इस मंथ में चल रही है, जो सेंट्रल लेवल की वैकेंसी हो as well as state level की वैकेंसी हो। ऑल इंडिया के लोग यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करेंगे। हम ऐसी वैकेंसी के बारे में चर्चा करेंगे जो आप ऑल इंडिया किसी भी राज्य से आएंगे तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होने वाला है। और सिर्फ 10वीं पास मिनिमम क्वालिफिकेशन है, अगर इससे ज़्यादा भी पढ़े तो भी फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन मिनिमम क्वालिफिकेशन सिर्फ और सिर्फ 10वीं, कोई आपको एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन की आवश्यकता नहीं है। सिर्फ मैट्रिक पास आप हैं तो आप इस वैकेंसी के लिए, इस टॉप 5 वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप देखे होंगे मेरे चैनल पे लगातार वैकेंसी को मैं कवर कर रहा हूं और मैं चाह रहा हूं कि हर सप्ताह, हर महीने जो है एक से दो वीडियो मैं फिल्टर लगा के लेकर आऊँ। फिल्टर मतलब क्या कि मतलब 10वीं पास, 12वीं पास या टॉप सरकारी गवर्नमेंट वैकेंसी जो अभी चल रही हो, ज़बरदस्त सैलरी वाली, तो उस तरह के मैं चाह रहा हूँ हमेशा फिल्टर लगा के वीडियो लाने के लिए। आप कमेंट बॉक्स में हमें सजेशन में लिख सकते हैं कि क्या हमें इस तरह से वीडियो करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। वैकेंसी तो हमेशा आ रही है, हर महीने बहुत सारी वैकेंसी आ रही है, लेकिन टॉप वैकेंसी कौन सी है, कहीं आप चूक ना जाए फॉर्म भरने से, तो हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है ना। अब बहुत सारी वैकेंसी चल रही है, अभी आप जाएंगे ds helping forever dot com की वेबसाइट पे तो यहाँ पे बहुत सारी वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। हर लेवल की वैकेंसी है, 10वीं पास, आईटीआई पास, टीचर के लिए वैकेंसी, सबके लिए वैकेंसी है। लेकिन सिर्फ और सिर्फ 10वीं पास के लिए कौन सी वैकेंसी इस महीने चल रही है, इसके बारे में हम यहाँ पे इस वीडियो में स्पेशली जो है चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं पूरी इंफॉर्मेशन अच्छे से। सबसे पहली वैकेंसी हम चर्चा करने वाले हैं झारखंड पुलिस कांस्टेबल की। ऑल इंडिया के लोग फॉर्म भर सकते हैं इस वैकेंसी में, सिर्फ और सिर्फ 10वीं पास यहाँ पे बोली गई है। यहाँ पे देखेंगे कांस्टेबल की वैकेंसी है, झारखंड में पुलिस कांस्टेबल की वैकेंसी है और इसमें जो पद है फ्रेंड्स आप देखेंगे 5000 के आसपास है, यानी 4919 पद है। सैलरी भी आपको जबरदस्त है। 15 जनवरी से फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो रहे हैं, 14 फरवरी तक आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। ऑनलाइन मोड में फॉर्म भरना है, जे SSC की वेबसाइट पे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। तो जबरदस्त वैकेंसी है, मात्र आपको जो है 100 रुपये एप्लीकेशन फी देना है जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस को, 50 रुपये एससी एसटी को। अदर स्टेट से आप हैं तो 100 रुपये ही एप्लीकेशन फी देंगे। इसके ऊपर मैंने डिटेल में वीडियो कवर किया हुआ है, वो वीडियो नहीं देखे तो देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जबरदस्त वैकेंसी है। इसमें हमने हाइट के बारे में बताया तो थोड़ा सा कि इसमें हाइट क्या रखी जाती है, तो देखेंगे फ्रेंड्स इसमें एज की बात करें तो 1825 वर्ष एज है, बाकी अपर एज में छूट मिलेगा जो झारखंड के निवासी हैं। इसके बाद अगर बात करें यहाँ पे आपका क्वालिफिकेशन की, सिर्फ मैट्रिक पास आप हैं तो फॉर्म को अप्लाई करेंगे। सबसे पहले इसमें आपका पीटी और पीएमटी होगा, यानी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट, फिर आपका मेडिकल एग्जामिनेशन, फिर आपका रिटन एग्जामिनेशन। तो ये तीन स्टेज में सिलेक्शन होने वाला है और ये जो मैंने सीक्वेंस बताया उसी सीक्वेंस में सिलेक्शन होने वाला है। हाइट की बात करें तो जनरल के लिए 160 सेंटीमीटर और ओबीसी के लिए 160 सेंटीमीटर, एससी एसटी के लिए 155 सेंटीमीटर, फीमेल के लिए 148 सेंटीमीटर आपकी जो हाइट यहाँ पे बोली गई है। रेस आपको करना है 10 किलोमीटर का 60 मिनट में और फीमेल को यहाँ पे पाँच किलोमीटर का रेस करना है तीस मिनट में। ये इसका जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ आप क्लिक करेंगे तो आपका ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पे आपको जो है इस भर्ती के बारे में सारी जानकारी यहाँ पे दी हुई है, तो आप जो है इसे पढ़ लेंगे। और देखिए जो भी मैंने वैकेंसी यहाँ पे डिस्कस करूंगा ना, सबका मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया हूँ, आप क्लिक करके सभी वैकेंसी को चेक करेंगे और अपने स्तर से भी जरूर देखेंगे। मैं ओवरऑल जानकारी यहाँ पे जो है फिल्टर करके आपको बता रहा हूँ। अगली वैकेंसी निकल के आ रही है friends, central bank of India में सफाई कर्मचारी की। बहुत ही अच्छी वैकेंसी है, सैलरी भी अच्छी है, परमानेंट जॉब है, गवर्नमेंट जॉब है। चार सौ चौरासी पदों वैकेंसी है सफाई कर्मचारी की। आप इसे जो है ऑफिस स्टाफ भी बोल सकते हैं, इसको ऑफिस स्टाफ के नाम से भी इसको इस वैकेंसी के जाना जाता है। और इसमें जो एग्जाम होगा आईबीपीएस इसमें एग्जाम कंडक्ट करेगा और उस बेस पे आपका सिलेक्शन होने वाला। सिर्फ और सिर्फ मैट्रिक पास आप हैं तो फॉर्म को अप्लाई करेंगे। इसका आवेदन शुरू है ऑलरेडी, 20 दिसंबर से आवेदन शुरू है और 9 जनवरी तक आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। इसके ऊपर मैंने जो है ना दो वीडियो बनाए हुए हैं डिटेल में, एक तो सिलेक्शन प्रोसेस सारा डिटेल्स के बारे में शेयर किया हुआ है, दूसरा मैंने बनाया हुआ है इसके फॉर्म फिलअप के बारे में। तो वीडियो नहीं देखें तो फॉर्म फिलअप वाला वीडियो आप देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, या चैनल पे जाएंगे या सर्च करेंगे सीबीआई सफाई कर्मचारी फॉर्म फिलअप और ds हेल्पिंग जोड़ देंगे तो आपको जो वीडियो मेरा मिल जाएगा, आप देख लीजिएगा। तो ये भी अच्छी वैकेंसी है, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में आपको जो है जॉब करना है। थोड़ा सा एप्लीकेशन फ़ी आपको कॉस्टली देखने को मिलेगा। अब आप डिसाइड कर सकते हैं कि मैं इसे भरूं कि ना भरूं, आप देख सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। बैंक में जॉब करना है, आपके अपने ही एरिया में जॉब करना है। यहाँ पे आप देखेंगे तो एज अठारह और मैक्सिमम उम्र छब्बीस वर्ष की एज यहाँ पे लिमिट रखी गई है। और अलग अलग स्टेट वाइज वैकेंसी को इन्होंने दिखाया हुआ है कि पटना में कितना है, लखनऊ में, कोलकाता में, इस तरह से वैकेंसी दिखाई गई है। सिर्फ और सिर्फ आपका एक रिटन एग्जाम देना है और आपकी यहाँ पे जो है जॉब लग जाती है। सैलरी चौदह हज़ार पाँच सौ से लेकर चौबीस हज़ार एक सौ पैंतालीस आपकी सैलरी होगी और ये हर साल वृद्धि होगा। इसके अलावा डी ए पी ए ये सब आपको अदर जो अलाउंसेंस है ये सब आपको जो है मिलने वाले हैं। तो ये आपकी बेसिक पे सैलरी है, इसमें आपको ये सब जो है जुड़ने वाले हैं। इन एडिंग, यहाँ देख रहे हैं addition, in addition to basic pay, बहुत सारे leave fare concession, leave enhancement, group medical insurance, देख रहे हैं बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिलते हैं। जो आपका बैंक का जो होता है ना वो सब मिलेगा। इसके अलावा आपको पेंशन की भी सुविधा यहाँ पे मिलने वाली है। तो ये आपकी वैकेंसी है जो आप अप्लाई कर सकते हैं, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा निकाली गई। इसका आवेदन भी शुरू है, आप यहाँ पे आएंगे तो रिटन एग्जाम के बारे में बताया गया, यहाँ पे लोकल लैंग्वेज का एग्जाम होगा। यहाँ देखिए अप्लाई का लिंक है, यहाँ से आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। प्रॉपर मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाया हुआ है कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना, तो ये भी बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। अगली वैकेंसी फ्रेंड जो है SSC जीडी की है, छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस पदों पे मैट्रिक पास SSC जीडी की वैकेंसी निकाली गई। इसमें आपके कौन कौन से पद होते हैं तो आप देखेंगे सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स के पद होते हैं, एनआईए होता है, एसएसएफ होता है, असम राइफल्स होता है, एनसीबी जैसे पोस्ट होते हैं। तो इसमें जो है ना सिर्फ मैट्रिक पास पे छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस पदों पे SSC जीडी कांस्टेबल की वैकेंसी निकाली गई है। इसमें अगर बात करें लास्ट डेट का, तो लास्ट डेट आप देखेंगे तो इसका जो है 31 दिसंबर 2023 रखा गया फॉर्म भरने का लास्ट डेट। ऑनलाइन अभी स्टार्ट है इसका भी, 31 दिसंबर तक आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। लाखों बच्चे यहाँ पे फॉर्म को भरते हैं और अगर अभी तक आपने फॉर्म नहीं भरा है तो ऐसा अपॉर्चुनिटी आपको नहीं मिलने वाला है और वैकेंसी की संख्या बढ़ने भी वाली है। यहाँ पे देखेंगे तो इसका जो एग्ज़ाम होगा वो फरवरी और मार्च में होगा। अभी फॉर्म स्टार्ट है, इकतीस दिसंबर तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। पेमेंट जमा नहीं किए तो एक जनवरी 2023 तक जमा कर सकते हैं। सौ रुपया अप्लीकेशन फी होता है जनरल ओबीसी को, और एससी एसटी और फीमेल को कोई भी अप्लीकेशन फी यहाँ पे नहीं लगता है फॉर्म भरने के लिए। तो बहुत ही ज़बरदस्त वैकेंसी है। एज लिमिट की बात करें तो मिनिमम अठारह वर्ष और मैक्सिमम तेईस वर्ष की एज यहाँ पे रखा जाता है। सैलरी भी बहुत ही अच्छी खासी मिलती है। यहाँ पे देखेंगे तो बीएसएफ में आपका वैकेंसी है, सीआईएसएफ में है, सीआरपीएफ में है, SSB में है, आईटीबीपी में है, असम राइफल है, एसएसएफ है। तो मेल के लिए इतनी वैकेंसी है और फीमेल के लिए भी अलग से रिजर्वेशन होता है। टोटल यहाँ पे छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस पदों वैकेंसी निकाली गई। इसके ऊपर भी मैंने दो से तीन वीडियो बनाया हुआ है। एक तो मैंने बनाया हुआ है डिटेल Syllabus के बारे में, डिटेल नोटिफिकेशन के बारे में। एक मैंने बनाया हुआ है कि फॉर्म कैसे भरना है, उसमें सात लाख प्लस बच्चों ने जो है वीडियो को देखा हुआ है, सेवन हंड्रेड के प्लस, ठीक है ना, सात लाख प्लस बच्चे कि कैसे फॉर्म को भरना है। वो वीडियो नहीं देखे तो देख लीजिएगा, या आप चाहेंगे यूट्यूब में सर्च करेंगे SSC जीडी का फॉर्म कैसे भरेंगे तो आपको मेरा वीडियो मिल जाएगा, आप देख लीजिएगा। बहुत ही अच्छी वैकेंसी होती है। सैलरी के मामले में देखेंगे तो लेवल थ्री की सैलरी होगी इक्कीस हज़ार सात सौ लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ। आपकी स्टार्टिंग सैलरी फ्रेंड्स तीस हज़ार प्लस आपको यहाँ पे रहती है। बेसिक पे सैलरी है, इसमें आपका जो है D A P A H R A तमाम चीज़ें ऐड होता है तो आपका यहाँ पे सैलरी बढ़ जाता है। सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम होता है, फिर आपका पी टी पी एस टी होता है और मेडिकल होता है। ये इसका सिलेक्शन प्रोसेस रहता है। अब यहाँ पे देखेंगे तो इसमें आपका जो है ना निगेटिव मार्किंग होता है। यहाँ पे 60 मिनट में आपको क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे 80 होती है और यहाँ पे एक क्वेश्चन सही करने पे दो मार्क्स मिलते हैं, 160 अंक आपको मिलते हैं इसमें टोटल यहाँ पे। तो ये आपका जो है Syllabus होता है, इसी Syllabus के बेस पे आपको तैयारी करना होता है। हाइट की बात करें तो यहाँ पे देखेंगे तो जनरल ओबीसी को और एससी को 170 सेंटीमीटर और मेल एसटी को एक सौ बासठ point five centimetre, OBC SC female को एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर और फीमेल एसटी के 150 सेंटीमीटर। इसके अलावा जो हिल एरिया से आते हैं या लद्दाख रीजन से आते हैं उन सब के लिए अलग से छूट मिलता है हाइट में। तो इसके लिए आपको डिटेल नोटिफिकेशन चेक करना होगा। बहुत ही ज़बरदस्त वैकेंसी होती है। यहाँ पे देखेंगे तो इसमें आपको रनिंग होता है, दो रनिंग होता है और यहाँ पे मेल के लिए अलग और फीमेल के लिए यहाँ पे अलग होता है। तो यहाँ पे देख रहे हैं ना, इस तरह से आपकी जो है रनिंग होती है, तो आप इसे जरूर चेक करेंगे। और लद्दाख रीजन के लिए यहाँ पे देखिए थोड़ा सा कम रनिंग होता है और बाकी कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे रनिंग ज़्यादा होता है, पाँच किलोमीटर रनिंग करनी होती है। और फीमेल के लिए वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर की लद्दाख से कोई फीमेल आती है तो आठ सौ मीटर की रनिंग करनी होती है। तो इस तरह से आपकी रनिंग होती है। इसे देखिए, ये मेरा वीडियो है, आप इस वीडियो को देखेंगे और समझेंगे कैसे आपको फॉर्म को भरना है। ज़बरदस्त वैकेंसी है, फॉर्म जरूर भरिएगा, ऐसा मौका आपको बाद में नहीं आएगा। अगली वैकेंसी फ्रेंड जो है छत्तीसगढ़ पुलिस से निकल के आ रही है, छत्तीसगढ़ पुलिस कांस्टेबल की पाँच हज़ार नौ सौ सड़सठ पोस्ट। इसका भी ऑफिशियली अपडेट आ चुका है कि कब से फॉर्म भरे जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक जनवरी से फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो रहे हैं, पंद्रह फरवरी तक आप फॉर्म को भरेंगे। एक अलग से मैं वीडियो लेकर आऊँगा एक जनवरी को। ये भी जो सिर्फ 10वीं पास पे वैकेंसी है, 8वीं पास पे वैकेंसी है, 5वीं पास पे वैकेंसी है। इसमें कांस्टेबल की वैकेंसी है, ट्रेड्स की वैकेंसी है, ड्राइवर की वैकेंसी है और ये सब छत्तीसगढ़ पुलिस में वैकेंसी निकाली गई है। तो ये वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है। अगर आप इसके लिए भी एलिजिबल है तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो है ना ऑल इंडिया कैंडिडेट्स फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। ऑल इंडिया कैंडिडेट्स यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते। इसमें सिर्फ और सिर्फ छत्तीसगढ़ और एमपी के कैंडिडेट्स ही फॉर्म को अप्लाई करेंगे। यहाँ पे इन्होंने एक जो है रूल लगा दिया है कि अगर आप मैट्रिक जो है छत्तीसगढ़ या एमपी के किसी विद्यालय से पढ़ाई की है तो ही आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो ये वैकेंसी सिर्फ एमपी और छत्तीसगढ़ कैंडिडेट्स के लिए है। फॉर्म भरना चाहते तो भर लीजिएगा। अठारह से अट्ठाईस वर्ष की एज सीमा रखी गई है। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट वाइज वैकेंसी बताई गई है। जैसे इसका आवेदन स्टार्ट होगा मैं अलग से वीडियो लेकर आऊँगा कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है इस वैकेंसी के बारे में, तो वीडियो देख लीजिएगा। इसमें भी सबसे पहले आपका जो है दौड़ होता है, उसके बाद आपका आगे का प्रोसेस यहाँ पे रहता है। इसके बाद से अगली जो वैकेंसी फ्रेंड्स निकल के आ रही है वो आ रही है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट झाझर। एक जो है हरियाणा का एक डिस्ट्रिक्ट है झाझर, जो गुड़गांव के नज़दीक है, दिल्ली से बहुत नज़दीक है। तो इसमें जो है ना आपका सर्वर प्रोसेसर की और पियोन की वैकेंसी निकाली गई है। इसका जो है आठ जनवरी लास्ट डेट है फॉर्म भरने का। अठारह से बयालीस वर्ष की उम्र सीमा रखी गई है। सैलरी अच्छी है, मैट्रिक पास पे वैकेंसी है। जो सर्वर प्रोसेस की वैकेंसी मैट्रिक पास पे है और पियोन की जो वैकेंसी है वो 8वीं पास पे है। तो इसके लिए भी आप कंसीडर कर सकते हैं अगर आप इस एरिया से आते हैं। ये इसका जो है ऑफिशियली वेबसाइट है जहां से आप आवेदन फॉर्म को डाउनलोड करेंगे। यहाँ से देखेंगे ये इसका जो है पीडीएफ है और यहाँ पे आपको जो है ना इसका पीडीएफ मिल जाएगा। मैं इसे डाउनलोड कर लेता हूँ और इसे मैं आपको दिखा देता हूँ खोल के। इसके अंदर ना एक आवेदन फॉर्म है, ये देखिए आपका नंबर ऑफ वैकेंसी देखेंगे तो पियोन के लिए आपका तेरह पोस्ट है और प्रोसेस सर्वर के लिए आठ पोस्ट है। मैट्रिक पास है, सैलरी भी अच्छी खासी है और ये परमानेंट जॉब हो जाता है बाद में। हालांकि इसमें लिखा हुआ है, ये देखिए आवेदन फॉर्म है। इसको आपको ऑफलाइन जो है ना हैंड टू हैंड भर के लिफाफे में पैक करके दे सकते हैं या आप इसे पोस्ट के माध्यम से आप भेज सकते हैं। दोनों ऑप्शन है यहाँ पे। और भेजना कहाँ पे है तो ये ऑफलाइन है। इसके ऊपर मैंने अलग से एक वीडियो सेपरेट कवर किया हुआ है, वो वीडियो नहीं देखे तो देख लीजिएगा। इसका लास्ट डेट जो है आठ जनवरी दो हज़ार चौबीस रखा गया है। तो अच्छी वैकेंसी है मैट्रिक पास के लिए, अगर आप एलिजिबल है तो फॉर्म को जरूर भरिएगा, बहुत ही शानदार वैकेंसी। बाकी फ्रेंड्स दो हम वैकेंसी चर्चा करेंगे जो अपकमिंग है और ये दोनों वैकेंसी बहुत ही जबरदस्त है, विभागीय वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है। देखिए अगर आपको और भी बहुत सारी वैकेंसी के बारे में देखना है तो आप ds helping forever dot com की वेबसाइट पे आके भी बहुत सारी वैकेंसी को चेक कर सकते हैं। अप्रेंटिसशिप, आईटीआई पास, ग्रेजुएशन पास, इसके अलावा 12वीं पास, बहुत सारी वैकेंसी चल रही है। डिफेंस वाली वैकेंसी चल रही है, सरकारी जॉब चल रही है, लाइव अपडेट में क्या क्या अभी वैकेंसी चल रही है वो सब आपको दिखाए जाते हैं। इसी कड़ी में आपको 10वीं पास, 12वीं पास वैकेंसी आप देखेंगे तो यहाँ पे बहुत सारी वैकेंसी आपको दिखाई देगी। इसी क्रम में आप देखेंगे तो अपकमिंग वैकेंसी दो आने वाली है। अभी देखिए एक आने वाली है Railway में ग्रुप डी की, ये बहुत ही बड़ी वैकेंसी होने वाली फ्रेंड्स, Railway में ग्रुप डी लाख प्लस आपकी वैकेंसी जो है यहाँ पे आने वाली है, तो आप इसकी तैयारी कर सकते हैं। दूसरी वैकेंसी बिहार में सभी विभागों में कार्यालय परिचारी की वैकेंसी आने वाली है। कल ही मैंने वीडियो बनाया था, पचास हजार प्लस वैकेंसी होने वाली है। बिहार में ना ग्रुप डी की वैकेंसी बहुत पहले से नहीं आई हुई है, बहुत सारे वैकेंट सीट खाली हैं। जो विभाग के जितने भी ग्रुप डी की भर्ती होती है ना, वो चतुर्थ श्रेणी के जो कर्मचारी होते हैं उनकी वैकेंसी आनी बाकी है। तो ये वैकेंसी का जो है अपडेट मैंने कल वीडियो बना के बताया था, तो ये भी वैकेंसी अपकमिंग है। तो ये दो वैकेंसी अपकमिंग है कि Railway ग्रुप डी की और बिहार SSC कार्यालय परिचारी ग्रुप डी की। ये दो वैकेंसी जबरदस्त होने वाली है। एक एक एग्जाम देना होता है, आपका सिलेक्शन हो जाता है। तो इन दोनों वैकेंसी अच्छी सैलरी वाली भी है और अपकमिंग है, तो आप इस वैकेंसी को कंसीडर कर, कर सकते हैं, अपकमिंग है। जैसे इसके ऊपर कोई भी अपडेट आएगा मैं अलग से प्रॉपर वीडियो भी बना दूंगा कि इसके लिए क्या प्रोसेस होता है और कैसे फॉर्म को अप्लाई करता है। आई होप आपको समझ में आएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।